हेलो बच्चों, हम पढ़ रहे हैं क्लास सिक्स के साइंस का एक चैप्टर जिसका नाम है गेटिंग टू नो प्लांट्स। उसके हम कुछ सवाल जवाब कर रहे हैं। ऑलरेडी हमने इसके सात सवाल कर लिए हैं, जिनके आंसर, जिनके जवाब मैं आपको बता चुका हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको वो सब समझ आए होंगे मेरे पिछले वीडियोस में। और आज हम उसके आगे के वीडियोस करेंगे, यानी आज हम क्वेश्चन नंबर एट से शुरू करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर एट क्या है, चलिए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है, यानी it is it possible for you to recognise the leaves without seeing them and how. कह रहे हैं कि क्या आपके लिए ये, आप ये कर सकते हो, मुमकिन है क्या कि आप बिना किसी पत्ते को देखे उसको पहचान सकते हो, और अगर पहचान सकते हो तो कैसे? तो इस सवाल का जवाब है कुछ इस तरह। Yes, we can identify the type of leaves by looking at its root. तो हाँ, हम एक अगर किसी के पत्ते को पहचान सकते हैं, वो कैसे पहचान सकते हैं? उसकी जड़ों से। अगर जड़ें के बारे में पता चलता है तो हम उसके पत्तों के बारे में भी पता कर सकते हैं। Plants having leaves with reticulate venation have tap roots. वो प, वो पौधे जिनके पत्तों का जो रेटिकुलेट वेनेशन होता है, यानी जो मकड़ी के जाले जैसे उस पत्तों पे जो डिज़ाइन होता है, उनकी जो जड़ें होती है वो कैसी होती है? टैप रूट्स। अगर टैप रूट है तो दैट मीन्स रेटिकुलेट वेनेशन वाला पत्ता है। While plants having leaves with parallel venation have fibrous root. वहीं जब अगर किसी प्लांट में पैरेलल वेनेशन होता है, पैरेलल वेनेशन मैंने कैसे बोला था, ऐसे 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 होंगे, ये पैरेलल वेनेशन होता है। आपने ये आमतौर पे देखा ही होगा, कुछ इस तरह के प्लांट होते हैं, ये पैरेलल वेनेशन होता है। हालांकि यहाँ पे बना नहीं पैरेलल, मगर ऐसा ही होता है। तो ये अगर इस तरह का डिज़ाइन है तो पत्तों में, तो उसके जो जड़ें होती हैं वो फाइब्रस होती है, फाइब्रस रूट्स होते हैं, ठीक है। तो हम इस तरह से पहचान सकते हैं। फिर अगला सवाल जो है, सवाल नंबर नौ, write the names of the parts of a flower. मतलब बोल रहा है कि आप एक फूल के जो हिस्से होते हैं, उसके पार्ट्स होते हैं, जैसे पार्ट्स ऑफ द बॉडी होते हैं, वैसे ही पार्ट्स ऑफ ए फ्लावर के बताना, फ्लावर के क्या पार्ट्स होते हैं। तो सबसे पहले इसका आंसर कैसे, the parts of a flowers are sepals, petals, stamens and pistils. तो ये जो है, ये इसके जो मेन पार्ट्स होते हैं प्लांट्स के। फ़िलहाल आपके लिए इतना ही काफ़ी है, इसमें और भी पार्ट्स होते हैं, वो आप जब हायर क्लासेस में जाओगे तो आपको डिटेल में पता चलेगा। आपको थोड़ा समझाने के लिए एक वीडियो, एक सॉरी, एक पिक्चर डाली है मैंने, ताकि आपको थोड़ा समझ आए।
तो मैं इसको थोड़ा जूम करता हूँ। ये एक फूल है, आप देख सकते हैं। तो ये इसका पिस्टल है, ये इसका स्टेमन है, ऐसा दिखता है, पेटल ऐसा, स्टेम और लीफ इसके साथ एक मान लो कॉम्प्लीमेंट्री है। मेन जो है इसके वो यही है जो सेंटर में होता है। तो ये एक फ्लावर के हिस्से होते हैं, एक पार्ट्स होते हैं ऐसे। तो फिर अब हम अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल क्या है, कह रहा है which of the following plants have you seen, of those that you have seen which one have flowers. तो कह रहा है कि आपने इनमें से कौन से प्लांट्स देखे हैं और आपने जो देखे हैं इनमें से कौन से प्लांट में फूल निकलते हैं। तो ये कुछ प्लांट्स के नाम हैं, grass, maize, wheat, chilli, tomato, tulsi, peepal, sheesham, banyan, mango, jamun, guava, pomegranate, papaya, banana, lemon, sugar cane, potato, groundnut. तो ये इन्होंने कुछ नाम दिए हुए, तो हमें बताना है इनमें कौन से प्लांट हैं जिनमें फूल निकलते हैं। तो क्या है, तो हमने कौन कौन से प्लांट्स आमतौर पे देखे होते हैं जो हमें आस पड़ोस में होते ही हैं। तो इसमें ग्रास है, यानी घास, maize, wheat, chilli, tomato, tulsi, peepal, banyan, mango, jamun, guava, papaya, banana, lemon, sugar cane और पोटैटो, ये हमने देखे ही हैं। और वहीं दूसरी बात, प्लांट्स हैविंग फ्लावर्स, जो जिन प्लांट्स में फूल होते हैं वो कौन कौन से होते हैं, maize, wheat, chilli, tomato, tulsi, peepal, sheesham, banyan, mango, jamun, guava, pomegranate, papaya, banana, lemon, potato. तो इन सब में प्लांट फूल होते हैं, इन सभी प्लांट्स में फूल होते हैं। तो आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये भी समझ आया होगा, ये वीडियो भी। Thank you मेरा ये वीडियो देखने के लिए। उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ रहा होगा।